Wishing you a very very happy Teachers Day to all my dear students and teachers. I hope यहाँ पर सभी टीचर्स भी देख रहे होंगे मेरे चैनल और स्टूडेंट्स भी देख रहे होंगे, तो उन सभी को आज शिक्षक दिवस की बहुत बहुत बधाई हो। और इसी के साथ ही आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं lesson number ninth and that is adverb. आपकी बुक है ग्रामर जोन वाली, पब्लिकेशन Eduline class-5th। तो इसका हम स्टार्ट करने जा रहे हैं लेसन नंबर 9 और जो कि है आपका पेज नंबर 90 पर। अब इसका मतलब क्या होता है पहले हम वो समझेंगे, उसके बाद इसकी स्टार्टिंग करेंगे। इसका मतलब होता है क्रिया विशेषण। अगर हमने हिंदी में चैप्टर ये रीड आउट किया होगा तो वही होता है ये। तो इसके बारे में आज चर्चा करेंगे कि क्रिया की जो सी विशेषता बताते हैं और वो कौन से वर्ड्स बताते हैं और हमें कैसे रिकॉग्नाइज़ करना है, कैसे हमने एक्सरसाइज को कंप्लीट करना है, हम उसके बारे में आज चर्चा करेंगे। और इससे पहले अगर आप मेरे चैनल पे तो न्यू हैं तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना, ये कंपलसरी है। और अपने क्लासमेट्स के साथ शेयर करना तो बिल्कुल ही कंपलसरी है, जो भी आपका व्हाट्सएप ग्रुप बना हुआ है, ठीक है। अब ये क्रिया की विशेषता कैसे बताएगा, क्योंकि क्रिया अगर कई बच्चों को नहीं पता है कि वर्ब होती क्या है, तो आप ये, ये देखना कि जिन वर्ड्स के पीछे ना आ जाए, जैसे सोना, रहना, खाना, पाना, जाना, रहना, पढ़ना, लिखना, उठना, भागना, जैसे इन सब के पीछे क्या आ गया, ना आ गया, तो ये आपकी क्या हो जाती हैं, वर्ब हो जाती हैं। वर्ब को तो आप पहचान लोगे। अब वर्ब की विशेषता कैसे बताएगा, अब जो सा चल रहा है, रन है, ये हो गया आपकी वर्ब, क्रिया हो गई है। अब इसकी विशेषता कैसे होएगी, हम इसके आगे क्या लगाएंगे, फास्ट, या फिर लगा देंगे स्लो, ठीक है। इस तरह से अगर हम उसकी विशेषता बताना चाहें तो बता सकते हैं। और ये चैप्टर हम स्टार्ट करते हैं। देखिए क्या दिया हुआ है, वर्ड्स डैट मॉडिफाई और डिस्क्राइब वर्ब। वर्ब को एक तो डिस्क्राइब करे और एक एडजेक्टिव को करे, and other adverbs are called adverb. इन्हीं को ही हम क्या कह देते हैं, एडवर्ब कह देते हैं, जो डिस्क्राइब करता है वर्ब को, मतलब कि क्रिया को। और ये होती कितनी टाइप्स की हैं, 5 टाइप्स की होती हैं। सबसे पहले होता है आपका एडवर्ब ऑफ मैनर, जिसके पीछे हमेशा एल वाई लगता है। कई बच्चे रट्टा मार लेते हैं कि एडवर्ब वही होता है जिसके पीछे एल वाई लग जाए, लेकिन वो सिर्फ एक पार्ट होता है एडवर्ब ऑफ मैनर का। सेकंड पार्ट होता है एडवर्ब ऑफ टाइम का, फिर थर्ड पार्ट होता है एडवर्ब ऑफ प्लेस का, फिर होता है एडवर्ब ऑफ डिग्री का, एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी का। ऐसे 5 टाइप्स के होते हैं। लेकिन जो सब फर्स्ट होता है ना मैनर वाला, उन सब के वर्ड के पीछे क्या लगता है, एल वाई लगता है, बाकी के पीछे नहीं लगता। कभी आप रट्टा मार लो सभी के पीछे एल वाई लगाया हो तो वो आपका रॉन्ग हो जाएगा। इसके अंदर दिया हुआ भी है, Do not end in L Y, सारे के सारे नहीं होते ऐसे। चलो हम फर्स्ट पार्ट करते हैं, थ्योरी बहुत हो चुकी है। इसमें दिया हुआ है replace the underlined words with adverb of manner from the box. Box में से आपको देख करके सारे के सारे सही जगह पर इसको लगाना है, मीनिंग कि कैसे किसका हो सकता है। फर्स्ट में है जैसे विदाउट मेकिंग अ नॉइस, इसके नीचे अंडरलाइन की हुई है। विदाउट मेकिंग अ नॉइस का मतलब होता है बिना शोर करे, तो मुझे लगा इसका आएगा साइलेंटली और पीछे क्या आ गया, एल वाई आ गया। ये आपकी क्या है, एडवर्ब ऑफ मैनर, क्योंकि एडवर्ब ऑफ मैनर के अंदर ही हम एल वाई का यूज़ कर सकते हैं, बाकी किसी में भी नहीं करना। तो ये हो जाएगा साइलेंटली, बिल्कुल शांत। फिर सेकंड है आपका विदाउट मेकिंग एनी मिस्टेक, कोई भी मिस्टेक किया बिना, तो उसको क्या हम बोलेंगे, परफेक्टली, बिल्कुल पूर्ण रूप से एकदम एक्यूरेसी के साथ। फिर है at high speed, high speed का मतलब क्या हो जाता है, बिल्कुल फास्ट, इसका मीनिंग यही होता है। फोर्थ है in a rude manner, rude manner होता है बहुत ही उखड़े उखड़े से किसी के साथ बातें करना या उसके साथ व्यवहार करना, तो ये हो जाएगा हमारा रूडली। फिर है ओवर एंड ओवर अगेन, बार बार, ओवर एंड ओवर अगेन, इसका हो जाता है रिपीटली, बार बार रिपीट हो रहा है, ठीक है। फिर है ऑन पर्पस, ऑन पर्पस का क्या मतलब हो जाएगा, डिलाइबरेटली। फिर लास्ट है in a style yet simple manner, मतलब कि स्टाइलिश भी लग रहा है और मैनर भी क्या है, ढंग भी क्या है, बिल्कुल ही सिंपल, तो उसको बोलते हैं एलिगेंट और इसका मीनिंग होता है सुंदर। अब हम करेंगे इसका सेकंड पार्ट जो कि है हमारा एडवर्ब ऑफ प्लेस का। इसके अंदर आपको जगह के बारे में कुछ बताया जाएगा, जैसे यहाँ पर आपको मैनर के बारे में बताया गया था, जैसे ये how, H O W how से आपको उसको पता लग जाया करता था। अब है adverb of place give us information about where something happened, कि कहाँ पर क्या घटित हुआ है, क्योंकि ये प्लेस की बात हो रही है, प्लेस मीन्स किसी जगह के बारे में, ठीक है। कहाँ, यहाँ, वहाँ, उस स्थान पे किसी जगह का नाम आपको बता दे तो आपको पता लग जाएगा कि ये प्लेस से रिलेटेड बातें हो रही है। और आपको ये वेहर वर्ड याद रखना पड़ेगा, अगर आप नहीं भी जान पाओ तो इस वेहर से पता लग जाएगा। बी पार्ट है इसका सर्कल सिक्स एडवर्ब, सिक्स हमने ये फिल आउट करने हैं of place in the word search, then use them to filling the blanks, और फिर ये फिलिंग द ब्लैंक्स में हमने फिल आउट कर देने हैं। फर्स्ट है आई गोट, ऑफ आएगा यहाँ पर, और ये ऑफ कहाँ है, ये रहा। I got off the bus and looked around. Second है लेट्स गो, चलते हैं समवेयर कहीं पर, न्यू फॉर डिनर टुडे।
तो कहीं पर चलते हैं डिनर करने के लिए, ये रहा समवेयर। फिर थर्ड है लुक आउट, बाहर देखो, ये आउट कहाँ है, ये रहा फर्स्ट लाइन में ही आपको दिखाई दे जाएगा आउट। फोर्थ है this hotel is well located, there are many interesting sites for visits nearby, ये रहा हमारा नियर बाय। फिफ्थ में हो जाएगा I left many book here, ये रहा here. We were lagging behind, ये रहा behind, half way through the race but then we catch up with the others. अब हम करेंगे एडवर्ब ऑफ टाइम और एडवर्ब ऑफ फ्रीक्वेंसी, मतलब कि दोनों ही। टाइम में तो आपको किसको याद रखना है, व्हेन, मतलब कि जब का जवाब मिलेगा, कब, तब, आज, इस तरह से वो बता देगा, आज करेगा, कल करेगा, परसों, ऐसे जवाब मिलता जाएगा। हाउ ऑफन, कितने टाइम, फ्रीक्वेंसी का, ये तो हमारे मैथ में भी जब हम डाटा हैंडलिंग करते हैं तभी भी हमको टेबल बनाने के टाइम ये वर्ड यूज़ करना पड़ता है कि कितनी बारी, डेली या रेयरली या सम टाइम या ऑफन, यूजुअली, ऑलवेज, ऐसे पूछ लेते ना तो ये इसका आंसर देगा। इसके अंदर व्हेन का आंसर देगा कि कहाँ। आगे हम करते हैं इसकी एक्सरसाइज। सी पार्ट में दिया हुआ है सर्कल एडवर्ब। पहले तो आपने एडवर्ब को सर्कल आउट कर देना है, फिर बताना है कि वो टाइम है या वो फ्रीक्वेंसी है, मतलब कि सर्कल करने के बाद। फर्स्ट है mummy takes us to the dentist yearly. Yearly क्या हो गया, हर साल। अभी ईयरली वर्ड किसमें आएगा, फ्रीक्वेंसी में आएगा, हर साल लेके जाती है, कितनी बार लेके जाती है, हर साल लेके जाती है। फिर नेक्स्ट में जैसे टुमारो, कल, ये तो टाइम बता दिया तो टी आएगा। वीकली, फिर ये फ्रीक्वेंसी हो गया। फिर आफ्टरवर्ड, ये टाइम हो गया। रेयरली फ्रीक्वेंसी में आएगा। ऑलरेडी ये आ जाएगा हमारा टाइम में। ये आप यहाँ से देख सकते हो, सारे के सारे वर्ड्स मैंने यहीं से देखे हैं। डी पार्ट में बोला गया है the adjective good is not use as an adverb. हम गुड को एडवर्ब के रूप में यूज़ नहीं कर सकते। Nor can we it change into an adverb, और चेंज भी नहीं कर सकते। We use the word well, हमें क्या यूज़ करना पड़ेगा, इसकी जगह वेल यूज़ करना पड़ेगा। कई बार ये टीचर्स भी दे देते हैं वेरी वेल, जब सिग्नेचर करते हैं ना कॉपी चेक करके वेरी वेल, इसका मतलब होता है बहुत अच्छा। हम ऐसे नहीं कहेंगे द बॉय सेंग गुड, हम कहेंगे द बॉय सेंग वेल, अच्छा गया। इसी तरह से हम ये देखिए डी पार्ट करते हैं स्टार्ट। इसमें दिया हुआ add, add adverb we have suitable and rewrite the sentence. Sentence को दोबारा लिखना है और जो सा ये वर्ड दिया हुआ है ब्रैकेट में, इसको हमने यूज़ करना है कि ये सेंटेंस में कहाँ लगेगा। फर्स्ट है माय सिस्टर, Listen listen to classical music ये दिया हुआ था और रेयरली दिया हुआ मतलब कि कभी कभार, तो ये सिस्टर के बाद आएगा, माई सिस्टर रेयरली, कभी कभार ही गाने सुनती हैं, बाकी सारा सेंटेंस रहेगा आपका एज इट इज़। सेकंड है grandpa reads the newspaper, तो इसके अंदर समवेयर दिया, सम टाइम दिया हुआ है, तो ये ग्रांड पा के बाद आएगा सम टाइम, क्या बन जाएगा grandpa sometimes read the newspaper की कभी कभी ही पढ़ते हैं। <clears throat> Third, it rains daily at this time of the year, मतलब कि पूरे साल में जो सा ये सावन का लगा लो, वो जो टाइम फिक्स है उस टाइम पर ये होती ही है बारिश। Leela drinks, Leela always drinks coffee. Fifth है we often watch plays at this theatre. फिर यू सेल्डम एक्सरसाइज, सेल्डम का मीनिंग हो जाता है कभी कभी। फिर I usually have cereal and nuts for breakfast, breakfast में क्या लेता हूँ, अनाज ले लेता हूँ और थोड़े से नट्स वगैरह ले लेता हूँ। तो ये हमने यूज़ करने थे जो ब्रैकेट में दिए हुए हैं। और अगर आपको अच्छे लगे हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर देना मेरे चैनल को, शेयर कर देना अपने फ्रेंड्स वाले सर्कल में। आगे क्या दिया हुआ है, एडवर्ब ऑफ डिग्री। अब हम डिग्री करेंगे, फ्रिक्वेंसी हो गया, टाइम हो गया, लास्ट शायद पार्ट है इसका, प्लेस भी हो गया, मैनर भी हो गया, और ये हम करेंगे हमारी नेक्स्ट वीडियो में। और अगर आपको अच्छा लगा हो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, दोबारा से देख लो as you wish, and thank you very much.